नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं NATIONAL DASTAK. PrashantBhushan के बहाने सुप्रीम कोर्ट पर जो थोड़ी बहुत पर्दा था, झीनी झीनी पर्दा था, वो भी हट गया है। दो तरह की चीज़ें हो रही है। इससे पहले याद है ये सुप्रीम कोर्ट के कई जजों पर गंभीर आरोप लगे, उसमें कोई गांगुली पर गंभीर आरोप लगे, एक और जज जो एनजीटी में चले गए उन पर गंभीर आरोप लगे थे। हर मामले में क्या हुआ, कहा गया कि इसकी रिपोर्टिंग नहीं होगी, रिपोर्टिंग रोक दी गई। इससे पहले जस्टिस कर्णन के मामले में रिपोर्टिंग रोक दी गई, उनको 6 महीने की सज़ा हो गई। अब prashant bhushan को लेकर जो कोर्ट की किरकिरी कर रहे थे, वही कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 1 रुपये का जुर्माना हो नहीं तो तीन महीने की सज़ा हो। तो अब ये लोग सुप्रीम कोर्ट के प्रति सम्मान दिखा रहे। सोचिए कैसे एक दिन में इनका विचार बदल जाता है। अगर prashant bhushan गलत नहीं थे तो उनको सज़ा क्यों हुई? 1 रुपया देना जुर्माना क्या सज़ा नहीं है? फिर सुप्रीम कोर्ट ने आपको 1 रुपये का जुर्माना दिया तो सुप्रीम कोर्ट कैसे ठीक हो गया? जो तमाम सवर्ण समाज के लोग कल तक सुप्रीम कोर्ट को prashant bhushan के साथ कोस रहे थे, परसों अशोक पांडे जैसे लोग, उमाशंकर सिंह जैसे लोग, कदामनी शर्मा जैसे लोग, सोचिए सवर्ण का कैरेक्टर क्या होता है। सवर्ण समाज के लोग जब कोस रहे थे सुप्रीम कोर्ट के, वही सुप्रीम कोर्ट 1 रुपये का जुर्माना और 3 महीने की सज़ा देता है कि 1 रुपया जुर्माना दीजिए या 3 महीने की सज़ा। तो देखिए कैसे मामला 50-50 हो जाता है। Ranjan Gogoi याद है, उन्होंने उन पर एक महिला आरोप लगाती है, एक जांच कमेटी बनती है, जांच कमेटी कहती है जज साहब बरी हो गए, और उसके बाद फिर एक उसी जांच कमेटी में महिला को भी नियुक्त कर दिया जाता है, महिला भी बरी हो गई। मतलब ना आरोप लगाने वाला दोषी, न जिस पर आरोप लगा वो दोषी। कोई तो एक गलत होगा, या तो आरोप झूठा था या आरोप सही था। अगर आरोप झूठा था तो महिला दोषी, अगर आरोप सही था तो जज दोषी। अगर अवमानना हुई सुप्रीम कोर्ट की तो prashant bhushan दोषी, अगर नहीं अवमानना हुई तो सुप्रीम कोर्ट को सज़ा नहीं देनी चाहिए थी। लेकिन सज़ा इनका यही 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 होता है जेनऊ कनेक्शन। ये सुप्रीम कोर्ट ने सज़ा भी दे दी और सुप्रीम कोर्ट की साख भी बच गई। prashant bhushan को सज़ा भी मिल गई, prashant bhushan की साख बच गई। क्या prashant bhushan जेल जाना पसंद करेंगे? नहीं जाएंगे वो। मैं फिर बार बार कह रहा हूँ, इस देश में खीरा चोरी के आरोप में SC ST OBC minority को जेल में डाल दिया जाता है क्योंकि आपका समाज खड़ा नहीं होता है। आप बताइए, prashant bhushan माफी मांग लेते हैं? कैसे ये समाज अपने आप में ही एक नेता पैदा कर देता है और कैसे वो बचा भी रहता है। जो तमाम सवर्ण कल तक गाली दे रहे थे सुप्रीम कोर्ट को, वो सुप्रीम कोर्ट के सम्मान में अब सेखी बघार रहे हैं। तो भैया 3 साल की सजा हो या 3 महीने की सजा हो या 1 लाख का जुर्माना हो या 1 करोड़ का जुर्माना हो या 1 रुपए का जुर्माना, जुर्माना तो जुर्माना है। लेकिन चूंकि 1 रुपए का यही होता है, इसीलिए मिश्रा ने कहा था, जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, कि हम बहुत सारी बातें अंदर बाहर की जानते हैं, तो क्या हम मीडिया में जाएं? कुछ आप हमारी मान रखिए, कुछ हम आपका मान रखते हैं। यही होता है जेनऊ कनेक्शन। और 246 जज अब तक बने हैं सुप्रीम कोर्ट में, उसमें सिर्फ 5 दलित जज बने हैं, शेड्यूल्ड ट्राइब का एक भी जज नहीं बना है। ये होता है जातिवाद का कनेक्शन, एक कोलेजियम सिस्टम। और सवर्ण समाज के वो तमाम लोग जो SOCIAL MEDIA पर बात करते हैं, वो आपको इन सब के बारे में नहीं बताएंगे।
क्योंकि वो पक्ष भी है, वो विपक्ष भी है। वो चाहते हैं कि जो हेजमनी है, जो मोनोपोली है, वो बनी रहे। अत्याचार भी वही लोग करें और अत्याचार का निवारण भी वही करें। SC ST OBC minority सिर्फ खेल देखता रहे, आपकी भागीदारी ना हो, न सत्ता में भागीदार। वो पक्ष रहेंगे तो विपक्ष भी वही रहेंगे, सत्ता में वो रहेंगे तो सत्ता के पक्ष में भी विपक्ष में भी वही रहेंगे। या तो congress हो या bjp हो, bjp हो congress हो, Mamata Banerjee हो Naveen Patnaik हो, mayawati, akliesh, लालू यादव, ये नहीं चलेगा। ये समझना पड़ेगा आप लोगों को, और जब तक आप नहीं समझेंगे तब तक आपके हाथ में खेल नहीं आएगा। SOCIAL MEDIA पर भी वही हो रहा है, तमाम लोग खबरें कर रहे हैं लेकिन वो नहीं कर रहे हैं। दूसरी बड़ी खबर है कि इस देश में नौकरियां जाने वाली है। अब जितने सोचिए, प्रधानमंत्री खुद 50 साल से ज़्यादा उम्र के हैं। अभी जापान के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया कि मेरा हेल्थ ठीक नहीं है। प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि जिनकी भी नौकरी 50 साल से ज़्यादा जो उम्र के लोग नौकरी कर रहे हैं उनका चेक होगा, काम चेक होगा, नहीं तो उनको छोड़। प्रधानमंत्री जी आपका अपना काम चेक करवाइए। जीएसटी फ्लॉप हो गया, नोटबंदी फ्लॉप हो गया, कोरोना में आप निपट नहीं पाए, आज भी ये 78,000 मरीज आए हैं, आपको रिजेक्ट कर दिया जाए। तो सरकारी नौकरियों को किसी भी तरह से ख़त्म करना है, क्योंकि SC ST OBC minority के तन पर जो कपड़ा आया था वो नौकरियों की वजह से आया था और उसको ख़त्म करना। जो उड्डयन मंत्री हैं, सिविल एविएशन मिनिस्टर, उसने कहा है कि हम एयरपोर्ट नहीं चला सकते ना एयरलाइंस चला सकते, सबको बेच देंगे, मतलब देश adani ambani चलाएंगे। तो भैया सरकार को भी गिरवी रख दीजिए। सरकार जब सारा काम ही करना है प्राइवेट कंपनियों को, तो सरकार किस बात की? सरकार भी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बना दीजिए, वो भी दे दीजिए अंबानी अडानी के। लेकिन इस देश में ये सब बात कोई उठाएगा नहीं, कोई बोलेगा नहीं। इस देश से संविधान को ख़त्म करना है, डेमोक्रेसी को ख़त्म करना है, इसकी कोशिश हो रही है। और यूपी में जिस तरह से neet और आईआईटी की परीक्षा का विरोध कर रहे हैं लोग, और जिस तरह से akliesh यादव के कार्यकर्ताओं की पिटाई हो रही है, akliesh यादव को अब सड़कों पर निकलना चाहिए। कब तक कार्यकर्ताओं को मरवाते रहेंगे? ठीक है, कम से कम mayawati नहीं जाती है सड़कों पर तो उसके कार्यकर्ता तो बच, क्योंकि शेड्यूल कास्ट के लोगों को तो गोली मार देते हैं। 11 SC ST act में हमारे 11 से 12 लोग शहीद हुए। तो मैं बार बार कहता हूं कि इस देश में जितने SC ST OBC minority के लोग हैं उन सबको bjp का समर्थक हो जाना चाहिए। जब कपिल मिश्रा आम आदमी पार्टी से bjp में जा सकता है, जब वो एक महिला थी जो congress की प्रवक्ता थी, अब वो शिवसेना में जाके एमपी बन गई। BAHUJAN समाज का नेता अगर घरों से नहीं निकलता है तो बहुजनों को SC ST OBC minority को bjp का समर्थक होकर अपनी जान बचानी चाहिए, क्योंकि आपका नेता घर में बैठ के जान बचा रहा है। akliesh यादव को अब खुल के सड़क पर आना चाहिए, आपको डंडे का स्वाद चखना चाहिए, तभी आपको सोशलिज्म पता चलेगा। तब आपको पता चलेगा जब आप सत्ता में थे तो आपने कुछ नहीं किया, तब आपने वैचारिक काम नहीं किया जो mayawati ने किया, पार्क बनवाए, कांशीराम अस्पताल बनवाए। लालू यादव आज जेल में, आज उनको वैचारिक समझ में आ रहा होगा। तेजस्वी यादव पर ही डंडा लगना चाहिए। जब तक हमारे नेताओं पर अत्याचार नहीं होगा तब तक वो दर्द ही नहीं समझेंगे। SC ST OBC minority का क्या दर्द होता है, या हमें इन्हीं में से अपना नेता चुनना पड़ेगा। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। क्या prashant bhushan को हीरो भी बना दिया गया, साख भी बच गई, सब कुछ अच्छा हो गया और हमारे लोग वाह वाह कर रहे हैं। इस देश में सबसे बड़ा खिलौना मुसलमान है। मुसलमान जो है वो bjp के अलावा सब दलों को वोट करता है, लेकिन कोई भी मुस्लिम दलों को वोट नहीं करता है। शेड्यूल कास्ट के लोग हैं वो bjp congress सबको वोट करते हैं, लेकिन कोई उनकी अकेले पार्टी जब तक गठबंधन ना हो तब तक वोट नहीं करता है। पिछड़ा जो है वो सबको वोट करता है, लेकिन जब तक उसकी पार्टी लालू यादव या akliesh यादव को कोई वोट नहीं करता जब तक गठबंधन ना हो, सिर्फ पिछड़ा करता है। और bjp को तो सब वोट करते हैं। सवर्ण समाज के लोग सिर्फ और सिर्फ bjp या congress को वोट देते हैं, बाकी किसी भी दल को वो तभी वोट देते हैं जब उनकी पार्टी का उनके साथ गठबंधन हो। तो ये वोट का टैक्टिस समझना पड़ेगा। अब बेगाने की शादी में अब्दुल्ला दीवाना नहीं चलेगा। मुस्लिम समाज के लोगों को समझना पड़ेगा कि क्या हनी बाबू जेल से निकल गए, कफिल निकल गए, खालिद सैफी निकल गए, दिल्ली दंगे में न्याय हो गया, आप पर दंगा होता है न्याय हो गया, हैनी बाबू निकल, ओबीसी को समझना चाहिए, हैनी बाबू जेल से निकल गए, लालू यादव जेल से निकल गए। अरे समझिए, ये जेनऊ कनेक्शन है, उनका भाई भाई का रिश्ता है। SC ST OBC minority को कब न्याय मिलेगा ये सोचिए। prashant bhushan को हीरो भी बना दिया, 1 रुपए का जुर्माना भी ठोक दिया। क्या prashant bhushan जेल जाएंगे? 6 महीने का जेल होता है ना मानना में, क्यों मरम्मत किया आपने? और क्या हम सब लोग को अधिकार देंगे आप 1 रुपया जुर्माना भर के हम आपका कंटेम्प्ट करेंगे? किसी भी फैसले के गुण और दोष की आप चर्चा कर सकते हैं, संविधान आपको अधिकार देता है। कोलेजियम सिस्टम पर सवाल उठा सकते हैं, ये पूरी तरह से रिजर्वेशन है, ये परिवारवाद है, नेपोटिज्म है, एक जज अपने बेटा को जज बनवा दे। आप क्या आरक्षण में भी एग्जाम देना पड़ता है, सेमेस्टर पास। अगर मैंने मेडिकल में आरक्षण लिया है, रिजर्वेशन लिया है, रिप्रेजेंटेशन लिया है, तो भी मैं इंट्रेंस देता हूँ, इंट्रेंस तक हमको रिजर्वेशन मिलता है, उसके बाद हमें सेमेस्टर पास करना होता है, तब हम डॉक्टर बनते हैं। कोलेजियम सिस्टम में आप वकील हैं, आपको जज बना दिया जाता है। सोचिए कि इस देश में जातिवाद कैसे काम करता है, ये prashant bhushan के मामले में साफ हो गया। और जो लोग भी सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं वो भी जातिवाद की वजह से, जो prashant bhushan के साथ खड़े हैं वो जातिवाद की वजह से, क्योंकि ये तमाम लोग जस्टिस कर्णन के साथ खड़े नहीं थे, ये तमाम लोग प्रशांत कनौजिया के साथ खड़े नहीं, ये तमाम लोग हैनी बाबू के साथ खड़े नहीं, ये तमाम लोग आनंद तेलतुंबड़े के साथ खड़े नहीं, ये तमाम लोग लालू यादव के साथ नहीं खड़े होते हैं। इस देश में मीडिया अखबार तभी जंगल राज लिखता है जब कोई SC ST OBC minority का मुख्यमंत्री हो। लेकिन इस देश में BAHUJAN समाज को तभी न्याय मिलेगा जब वो सड़कों पर डेमोक्रेटिक तरीके से आना सीख लेगा। अगर आप नहीं सीखेंगे तो आप पीढ़ी दर पीढ़ी गुलाम, मजबूर, लाचार, बेबस और मारे जाते रहेंगे। कल मुझे भी मार दिया जाएगा, जेल में डाल दिया जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ, मैं आपकी तरह रोज घुट घुट के नहीं जीऊँगा। जब तक मेरी सांसें हैं, जब तक मेरे अल्फाज हैं, मैं अन्याय के खिलाफ सब बोलता रहूँगा, चलता रहूँगा, क्योंकि मार्टिन लूथर ने कहा था, दौड़ नहीं सकते हो तो चलना सीखो, चल नहीं सकते हो तो रेंगना सीखो, जो रेंगता नहीं वो मर जाता है। जो सोचता नहीं है आदमी मर जाता है तो क्या होता है, वो बोलना छोड़ देता है, सोचना छोड़ देता है, धड़कना छोड़ देता है। अगर आप जिंदा हैं और फिर भी नहीं बोल रहे हैं, नहीं सोच रहे हैं, नहीं समझ रहे हैं, तो आप मर चुके हैं। मेरी पूरी लड़ाई इज्जत से मौत की है, जलालत की जिंदगी आप लोगों को मुबारक। जिस दिन इस देश के BAHUJAN समाज ने बाबा साहब, फूले, पेरियार, AMBEDKar, कांसीराम के विचारों को मान लिया, ललई सिंह यादव के विचारों को मान लिया, जगदेव बाबू के विचारों को मान लिया, कांसीराम के विचारों को मान लिया, लालू यादव के विचारों को मान लिया, mayawati के विचारों को मान लिया और डेमोक्रेटिक तरीके से सड़क पर खड़ा होना सीख जाएगा, तभी जाके आपको असली आज़ादी मिलेगी, आत्मसम्मान मिलेगा। नहीं तो आप एमएलए बन जाइए, एमपी बन जाइए, मिनिस्टर बन जाइए, आईएएस आईपीएस बन जाइए, मुझे पता है जन्नत की हकीकत आपकी क्या हालत होती है। आप संसद में नहीं बोल सकते, विधानसभा में बोल नहीं सकते, जिला में नहीं बोल सकते। आप नौकरी पा सकते हैं, रिजर्व सीट पर चुनाव जीत सकते हैं, लेकिन आपका अधिकार, आपकी हैसियत क्या होती है वो पता है। इसलिए मैं कह रहा हूँ, इस देश में जब तक BAHUJAN समाज के लोग अपने अधिकार को नहीं समझेंगे तब तक ऐसे ही खेल चलता रहेगा और आप सिर्फ ताली बजाते रहेंगे। आप खेल में कभी शामिल नहीं हो सकते हैं, आप सिर्फ दर्शक बना के आपको रखा जाएगा और वो भी आपको ये भी नहीं अधिकार है कि आप कम से कम हुटिंग कर दीजिए या ताली बजा दीजिए। आप लोग की क्या राय, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।